दो महीने तक चला IPL जो हसरफाइस सब खत्म हो चुका है और ट्रिकेट फैंस अब साउथ अफरिका सिरीज का अब इस सबरी से इंतिजाद कर रहे हैं साउथ अफरिका के लिए टीम का चैट हो चुका है और टीम प्रैक्टिस के लिए 5 जून को पहले मैच के वेन्यू दिल्ली में जुटे ही लेकिन क्या आपको पता है कि अगर टीम इंडिया इस सिरीज का पहला मैच जीत जाती है तो वह एक नया रिकॉर्ड बना सकती है दरसल भारत ने अभी तक लगातार 12 टी-टी मैच जीते हैं जो फिलहाल अफगानिस्तान और रुमानिया की लगातार जीत के संख्या के बराबर है अगर टीम इंडिया साउथ अफरिका के खिलाब पहला T20 मैच जीत जाती है तो वा लगातार 13 T20 इंटरनाशनल मैच जीतने वाली दुनिया की पहली टीम बनकर एक नया किर्थिमान ट्रचेगी टीम इंडिया ने इससे पहले T20 विशुकप के आंकरी तीन मकाबले जीत कर न्यूजलेंड, बेस्टिंडीज और श्रिलंका के खिलाब तीन-तीन मैचों की सीरीज में क्लीन स्विप किया था बता दे कि इस बार रोहिज शर्मा और विराट कोली जैसे बड़े नामों को आराम दिया गया है और टीम की कमान केल राहूल के हाथों में सौपी गई है